हेलो दोस्तों, Tayari Karlo चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखेंगे हिंदी के प्रसिद्ध पत्र पत्रिकाएं, उनके संपादक, प्रकाशित स्थान, प्रकाशित वर्ष देखेंगे। दोस्तों आज की जो वीडियो है वह मैं अपने व्यूअर हेमलता बद्रे की डिमांड पर बना रहा हूं। दोस्तों अगर आप भी ऐसी डिमांड करते हैं या ऐसा सजेशन देते हैं तो मैं ज़रूर उस पर भी वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो आप अपने सजेशंस, अपने सुझाव मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। वीडियो को अंत तक देखें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन प्रेस कर लें और इस वीडियो के अंत में जो सवाल आपसे पूछा जाता है दोस्तों उसका जवाब जरूर से जरूर दें। तो Tayari Karlo के साथ दोस्तों आप तैयारी करते रहें। पहला पत्र है बंगाल गजट, जिसका दूसरा नाम कलकत्ता जनरल एडवर्टाइजर या हिक्की गजट था, जो कि 29 जनवरी 1780 को प्रकाशित हुआ था। यह एक साप्ताहिक अंग्रेजी पत्रिका थी। इसके संपादक थे जेम्स ऑगस्टस हिक्की, जिसके नाम पर इसे हिक्की गजट कहा जाता था। यह भारत का प्रथम समाचार पत्र था, भारत का प्रथम समाचार पत्र बंगाल गजट, लेकिन यह अंग्रेजी में था। दूसरा है udantmartand, जो कि 30 मई 1826 को प्रकाशित हुआ था। यह एक साप्ताहिक पत्रिका थी जो कि कलकत्ता से प्रकाशित हुई थी। इसके संपादक थे पंडित जुगल किशोर शुक्ल। यह हिंदी का प्रथम पत्र था, मतलब हिंदी की प्रथम पत्रिका थी। चूंकि हिंदी का पहला समाचार पत्र था udantmartand, जो कि 30 मई 1826 को प्रकाशित हुआ था, इसलिए 30 मई को हिंदी पत्रकारिता दिवस, 30 मई को हिंदी पत्रकारिता दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगर सवाल आता है कि भारत का प्रथम समाचार पत्र कौन सा है तो वह है बंगाल गजट। लेकिन अगर हिंदी का पूछता है सवाल में कि हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन सा है, तो भैया वहां बताना है udantmartand. अगला है बंगदूत, जो कि 1829 में प्रकाशित हुआ था। यह एक साप्ताहिक पत्रिका थी जो कि कलकत्ता से प्रकाशित हुई थी। इसके संपादक थे राजा राम मोहन राय। यह एक साथ चार भाषाओं में प्रकाशित हुआ था, मतलब पहला पत्र है जो एक साथ चार भाषाओं में प्रकाशित हुआ था। बांग्ला, हिंदी, उर्दू व बनारसी भाषा में छपने वाला पत्र था। अगला है बनारस अखबार, जो कि 1849 में प्रकाशित हुआ था। कहाँ से प्रकाशित हुआ था? काशी से। इसके संपादक कौन थे? इसके संपादक थे राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद। हिंदी प्रदेश से प्रकाशित होने वाला यह पहला समाचार पत्र था, मतलब हिंदी प्रदेश से प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र था बनारस अखबार। अगला है समाचार सुधा वर्षण, जो कि 1854 में प्रकाशित हुआ था। कहाँ से? कलकत्ता से प्रकाशित हुआ था। इसके संपादक थे श्याम सुंदर सेन।
प्रथम हिंदी दैनिक पत्र था। प्रथम हिंदी दैनिक पत्र कौन सा है? समाचार सुधा वर्षण। अगर प्रथम समाचार पत्र आता है तो कौन सा है? बंगाल गजट। लेकिन हिंदी का प्रथम समाचार या पत्रिका आती है तो हम वहां लिखेंगे udantmartand. अगला है प्रजा हितैषी, जो कि 1855 में आगरा से प्रकाशित हुआ था। इसके संपादक थे राजा लक्ष्मण सिंह। प्रजा हितैषी संपादक राजा लक्ष्मण सिंह। अगला है तत्वबोधिनी पत्रिका, जो कि 1835 में प्रकाशित हुई थी। यह एक मासिक पत्रिका थी जो कि बरेली से प्रकाशित हुई थी। इसके संपादक थे गुलाब शंकर। अगला है वृतांत विलास, जो कि 1867 में प्रकाशित हुई थी। यह एक मासिक पत्रिका थी जो कि जम्मू से प्रकाशित हुई थी। अगला है कवि वचन सुधा, जो कि 15 अगस्त 1867 में प्रकाशित हुई थी। यह एक मासिक पत्रिका थी जो कि काशी से प्रकाशित हुई थी। इसके संपादक थे भारतेंदु हरिश्चंद्र। अगला है हरिश्चंद्र मैगजीन। हरिश्चंद्र मैगजीन जिसका दूसरा नाम है हरिश्चंद्र पत्रिका, जो कि 1873 में बनारस से प्रकाशित हुई थी। इसके संपादक थे भारतेंदु हरिश्चंद्र। अगला है बाला बोधिनी, जो कि 1874 में प्रकाशित हुई थी। एक मासिक पत्रिका थी, बनारस से प्रकाशित हुई थी। इसके संपादक थे भारतेंदु हरिश्चंद्र। यह पत्रिका जो थी वह सिर्फ केवल महिलाओं के लिए ही थी, बाला बोधिनी। अगला है सदादर्श, जो कि 1874 में प्रकाशित हुई थी। एक साप्ताहिक पत्रिका थी, दिल्ली से प्रकाशित हुई थी। इसके संपादक थे लाला श्रीनिवास दास। अगला है हिंदी प्रदीप, 1877 में प्रकाशित हुई, एक मासिक पत्रिका थी, इलाहाबाद से प्रकाशित हुई थी। इसके संपादक थे बालकृष्ण भट्ट। अगला है भारत मित्र, जो कि 1877 में प्रकाशित हुई, एक साप्ताहिक पत्रिका थी। इसके संपादक थे बाल मुकुंद गुप्त। फिर है ब्राह्मण, जो कि 1880 में प्रकाशित हुई थी, एक मासिक पत्रिका थी, कानपुर से प्रकाशित हुई थी, जिसके संपादक थे प्रताप नारायण मिश्र जी। अगला है आनंद कादम्बिनी। आनंद कादम्बिनी 1881 ईस्वी में प्रकाशित हुई। यह एक मासिक पत्रिका थी जो कि मिर्जापुर से प्रकाशित हुई थी। इसके संपादक थे बद्री नारायण चौधरी प्रेम घन।
अगला है भारतेंदु। भारतेंदु अठारह सौ तिरासी में प्रकाशित हुई वृंदावन से, जिसके संपादक थे राधाचरण गोस्वामी। अगली पत्रिका है द्वंद्व, जो कि अठारह सौ तिरासी में प्रकाशित हुई। यह एक मासिक पत्रिका थी जो कि लाहौर से प्रकाशित हुई थी। इसके संपादक थे अंबिका दत्त व्यास। फिर है भारतोदय, जो कि अठारह सौ पचासी में प्रकाशित हुई। कहाँ से प्रकाशित हुई थी? कानपुर से। इसके संपादक थे सीताराम शर्मा। दूसरा हिंदी दैनिक पत्र था यह। यह दूसरा हिंदी दैनिक पत्र था भारतोदय। फिर है अखबार चुनार, जो कि अठारह सौ छाछठ में प्रकाशित हुआ था चुनार से। इसके संपादक थे बाल मुकुंद गुप्त, जो कि उर्दू का पत्र था। बीस का दूसरा है कोहिनूर, जो कि अठारह सौ अट्ठासी में लाहौर से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक थे बाल मुकुंद गुप्त। यह उर्दू का पत्र था, तब लाहौर भारत में हुआ करता था। अगला है नागरी नीरद, जो कि अठारह सौ तिरानवे में प्रकाशित हुआ था, एक साप्ताहिक पत्रिका था, मिर्जापुर से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक थे बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। फिर है नागरी प्रचारणी पत्रिका, जो कि अठारह सौ छियानवे में प्रकाशित हुआ था। यह त्रैमासिक पत्रिका थी, काशी से प्रकाशित हुई थी। इसके संस्थापक थे श्याम सुंदरदास, राम नारायण मिश्र, शिव कुमार सिंह। फिर है उपन्यास, जो कि अठारह सौ अट्ठानवे में काशी से प्रकाशित हुई थी। यह एक मासिक पत्रिका थी, जिसके संपादक थे पंडित किशोरीलाल गोस्वामी। फिर है सुदर्शन, जो कि उन्नीस सौ में प्रकाशित हुई थी। यह एक मासिक पत्रिका थी, काशी से प्रकाशित हुई थी। इसके संपादक थे देवकी नंदन खत्री, माधव प्रसाद। अगला है सरस्वती पत्रिका, बहुत ही महत्वपूर्ण पत्रिका है, जो कि उन्नीस सौ में प्रकाशित हुई थी, मासिक पत्रिका थी, इलाहाबाद से प्रकाशित हुई थी। प्रारंभ में यह काशी से प्रकाशित होती थी। इसके संपादक थे श्याम सुंदरदास व चार अन्य। श्याम सुंदरदास इसके उन्नीस सौ से उन्नीस सौ तीन तक संपादक थे। महावीर प्रसाद द्विवेदी उन्नीस सौ तीन से उन्नीस सौ बीस तक थे। पंडित देवी दत्त शुक्ल उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ सैंतालीस तक इसके संपादक थे। इसका जो प्रकाशन काल था वह उन्नीस सौ से उन्नीस सौ बयासी तक था। अगला है समालोचक, जो कि उन्नीस सौ दो में प्रकाशित हुआ था जयपुर से। इसके संपादक थे चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी। फिर है अभ्युदय। अभ्युदय उन्नीस सौ सात में प्रकाशित हुआ था, एक साप्ताहिक पत्रिका प्रयाग से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक थे मदन मोहन मालवीय। अगली पत्रिका है इंदु। इंदु उन्नीस सौ नौ में प्रकाशित हुई थी, एक मासिक पत्रिका थी जो कि वाराणसी से प्रकाशित हुई थी। इसके संपादक थे अंबिका प्रसाद गुप्त, रूप नारायण पांडे। जयशंकर प्रसाद की आरंभिक जो रचनाएं थी वह सारी रचनाएं इंदु पत्रिका में ही प्रकाशित होती थी।
फिर है मर्यादा, जो कि 1910, 1921 से 1923 तक प्रकाशित हुई। इसकी यह जो थी वह एक मासिक पत्रिका थी और वाराणसी से प्रकाशित होती थी। इसके संपादक थे कृष्णकांत मालवीय, पद्मकांत मालवीय, लक्ष्मीधर वाजपेयी। फिर है प्रताप। प्रताप पत्रिका 1913 में प्रकाशित हुई, एक साप्ताहिक पत्रिका थी। यह कानपुर से प्रकाशित होती थी। इसके संपादक थे गणेश शंकर विद्यार्थी। अगली पत्रिका है प्रभा, जो कि 1913 में प्रकाशित हुई। यह एक मासिक पत्रिका थी और खंडवा कानपुर से प्रकाशित हुई थी। इसके संपादक थे कालूराम बालकृष्ण शर्मा नवीन और माखनलाल चतुर्वेदी जी। अगला है श्री शारदा, जो कि 1916 में प्रकाशित हुई, एक मासिक पत्रिका थी, जबलपुर से प्रकाशित हुई थी। इसके संपादक थे नर्मदा प्रसाद मिश्र, द्वारिका प्रसाद मिश्र और सालग्राम द्विवेदी। इसके संरक्षक थे सेठ गोविंद दास। यह छायावाद युग का श्रेष्ठ पत्र था। छायावाद युग का श्रेष्ठ पत्र श्री शारदा था। इसने 1920 में छायावाद संबंधी लेखमाला प्रकाशित कर छायावाद को सर्वप्रथम मान्यता प्रदान की थी। फिर है कर्मवीर, जो कि 1919 में प्रकाशित हुआ जबलपुर से। यह एक साप्ताहिक पत्रिका थी। इसके संपादक थे माखनलाल चतुर्वेदी जी। फिर है चांद, बहुत ही महत्वपूर्ण है यह भी, 1920 में प्रकाशित हुई, साप्ताहिक पत्रिका थी, बाद में यह मासिक पत्रिका हो गई थी। प्रयाग इलाहाबाद से प्रकाशित होती थी। इसके संपादक थे रामरख सहगल, चंडी प्रसाद और महादेवी वर्मा। फिर है हिंदी नवजीवन, 1921 में प्रकाशित हुई थी। यह एक साप्ताहिक पत्रिका थी जो कि अहमदाबाद से प्रकाशित होती थी। इसका जो संपादक थे वह थे महात्मा गांधी जी। फिर है समन्वय, 1922 में प्रकाशित एक मासिक पत्रिका थी जो कि कोलकाता से प्रकाशित होती थी। माधवानंद के संपादकत्व में आरंभ हुआ था, बाद में निराला जी द्वारा इसका संपादन भार संभाला गया था। फिर है माधुरी। माधुरी 1922 में लखनऊ से प्रकाशित हुई थी, जिसके संपादक थे प्रेमचंद। फिर है मतवाला। मतवाला पत्रिका 1923 में प्रकाशित हुई, जो कि एक साप्ताहिक पत्रिका थी, कलकत्ता से प्रकाशित हुई थी। इसका जो संपादक थे वह थे निराला। फिर है वीणा, जो कि 1927 में प्रकाशित हुई एक मासिक पत्रिका थी। श्री मध्य भारत हिंदी साहित्य इंदौर से प्रकाशित होती थी। प्रथम संपादक इसका जो थे वह थे पंडित अंबिका प्रसाद। वर्तमान जो संपादक हैं इसके वह थे विनायक पांडे त्रिपाठी। हिंदी में निकलने वाली पत्रिकाओं में सबसे प्राचीन पत्रिका थी यह। हिंदी में निकलने वाली पत्रिकाओं में सबसे प्राचीन पत्रिका थी वीणा।
फिर है विशाल भारत, 1928 में प्रकाशित हुई एक मासिक पत्रिका थी जो कि कलकत्ता से प्रकाशित होती थी। इसका जो संपादक था वह है बनारसी दास चतुर्वेदी, अज्ञेय और श्री राम शर्मा। फिर है सुधा, 1929 में प्रकाशित एक मासिक पत्रिका थी जो कि लखनऊ से प्रकाशित होती थी। इसके संपादक थे दुलारे लाल भार्गव और निराला। फिर है हंस, 1923 में 1930 में प्रकाशित होती हुई थी। यह एक मासिक पत्रिका थी, बनारस से प्रकाशित होती थी। इसके संपादक थे प्रेमचंद। फिर है हिंदुस्तानी। हिंदुस्तानी 1931 में प्रकाशित त्रैमासिक पत्रिका थी जो कि इलाहाबाद से प्रकाशित होती थी। इसके संपादक थे रामचंद्र टंडन। हिंदुस्तानी एकेडमी इलाहाबाद का यह मुख्य पत्र था। फिर है जागरण, जो कि 1932 में प्रकाशित हुआ साप्ताहिक पत्र था जो कि बनारस से प्रकाशित होता था। इसके संपादक थे प्रेमचंद। छायावाद का घोर समर्थक पत्र था, छायावाद का घोर समर्थक पत्र जागरण। फिर है भारत, जो कि 1933 में प्रकाशित होने वाला अर्ध साप्ताहिक पत्रिका थी जो कि इलाहाबाद से प्रकाशित होती थी, जिसके संपादक थे नंद दुलारे वाजपेयी। फिर है साहित्य संदेश, जो कि 1937 में प्रकाशित होने वाला पत्र था। यह एक मासिक पत्र था और आगरा से प्रकाशित होता था। इसके संपादक थे बाबू गुलाब राय। अगला है रूपाभ, 1938 में प्रकाशित हुआ था। यह एक मासिक पत्र था जिसके संपादक थे सुमित्रानंदन पंत। फिर है हिंदी अनुशीलन, 1943 में प्रकाशित होने वाला पत्र था। यह त्रैमासिक पत्र था और प्रयाग से प्रकाशित होता था, जिसके संपादक थे धीरेन्द्र वर्मा। भारतीय हिंदी परिषद प्रयाग का मुख्य पत्र था। यह प्रयाग का बहुत ही मुख्य पत्र था। फिर है प्रतीक, जो कि 1947 में प्रकाशित होने वाला पत्र था। यह द्वैमासिक पत्र था और इलाहाबाद से प्रकाशित होता था, जिसके संपादक थे अज्ञेय। फिर है कल्पना। कल्पना 1949 में प्रकाशित होने वाला द्वैमासिक पत्र था जो कि हैदराबाद से प्रकाशित होता था, जिसके संपादक थे आर्येंद्र शर्मा। फिर है धर्म युग, जो कि 1950 में प्रकाशित होने वाला साप्ताहिक पत्र था जो कि बंबई से प्रकाशित होता था। इसके संपादक थे धर्मवीर भारती। फिर है आलोचना, 1951 में प्रकाशित होने वाला त्रैमासिक पत्र था जो कि दिल्ली से प्रकाशित होता था। इसके संपादक थे शिवदान सिंह चौहान। चार सदस्यीय संपादक मंडल, जिसमें धर्मवीर भारती, रघुवंश, ब्रजेश्वर वर्मा और विजयदेव नारायण शाही जी थे। नामवर सिंह।
फिर है वसुधा, उन्नीस सौ तिरपन में प्रकाशित होने वाला मासिक पत्र था जो कि जबलपुर से प्रकाशित होता था, जिसके संपादक थे राजेश्वर प्रसाद गुरु, हरिशंकर परसाई। मुक्तिबोध की रचनाएं जो थी वह पहली बार इसी पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। मुक्तिबोध की रचनाएं सबसे पहले वसुधा में ही प्रकाशित हुई थी। नए पत्ते जो कि उन्नीस सौ तिरपन में प्रकाशित होने वाला पत्र था, इलाहाबाद से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक थे लक्ष्मीकांत वर्मा। फिर है नई कविता। नई कविता उन्नीस सौ चौवन में प्रकाशित होने वाला अर्धवार्षिक पत्र था जो कि इलाहाबाद से प्रकाशित हुआ था, जिसके संस्थापक और संपादक थे जगदीश गुप्त। फिर है ज्ञानोदय। ज्ञानोदय उन्नीस सौ पचपन में प्रकाशित होने वाला मासिक पत्र था जो कि कलकत्ता से प्रकाशित होता था, जिसके संपादक थे कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर। फिर है निकस, उन्नीस सौ छप्पन में प्रकाशित होने वाला साप्ताहिक पत्र था जो कि इलाहाबाद से प्रकाशित होता था, जिसके संपादक थे धर्मवीर भारती। फिर है कृति, उन्नीस सौ अट्ठावन में प्रकाशित होने वाला पत्र था, दिल्ली से प्रकाशित होता था, इसके संपादक थे नरेश मेहता, श्रीकांत वर्मा। समालोचक उन्नीस सौ अट्ठावन में प्रकाशित हुआ था। यह एक मासिक पत्र है जो कि आगरा से प्रकाशित होता है, जिसके संपादक थे रामविलास शर्मा। फिर है पहल, उन्नीस सौ साठ में प्रकाशित होने वाला त्रैमासिक पत्र था जो कि जयपुर से प्रकाशित होता था, जिसके संपादक थे ज्ञान रंजन। फिर है का खा गा, उन्नीस सौ तिरसठ में प्रकाशित होने वाला त्रैमासिक पत्र है जो कि इलाहाबाद से प्रकाशित हुआ था, इसके संपादक रघुवंश थे। फिर है माध्यम, उन्नीस सौ चौंसठ में प्रकाशित होने वाला मासिक पत्र था जो कि प्रयाग और इलाहाबाद से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक थे बालकृष्ण राव। फिर है दिनमान, उन्नीस सौ पैंसठ में प्रकाशित होने वाला साप्ताहिक पत्र था, दिल्ली से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक थे रघुवीर सहाय। फिर है संचेतना, उन्नीस सौ सड़सठ में प्रकाशित होने वाला त्रैमासिक पत्र था जो कि दिल्ली से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक थे महीप सिंह। उच्च स्तरीय लघु पत्र था यह, संचेतना उच्च स्तरीय लघु पत्र था। फिर है समीक्षा, उन्नीस सौ सड़सठ में प्रकाशित होने वाला त्रैमासिक पत्र था, बाद में यह मासिक पत्र हो गया था जो कि पटना से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक देवेंद्र नाथ शर्मा, गोपाल राय हैं। फिर है कथा, उन्नीस सौ बहत्तर में प्रकाशित त्रैमासिक पत्र था, बाद में यह भी मासिक पत्र हो गया था जो कि इलाहाबाद से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक मार्कंडेय थे।
फिर है पूर्वाग्रह, जो कि 1974 में प्रकाशित मासिक पत्र था, भोपाल से प्रकाशित हुआ था। इसके संपादक थे अशोक वाजपेयी। फिर है साक्षात्कार, 1976 में प्रकाशित त्रैमासिक पत्र था, जो कि भोपाल से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक थे ज्ञानी। मध्य प्रदेश साहित्य परिषद भोपाल का मुख्य पत्र था। फिर है दस्तावेज, जो कि 1978 में गोरखपुर से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक थे विश्वनाथ प्रसाद तिवारी। फिर है अभिप्राय, जो कि 1981 में प्रकाशित हुआ था इलाहाबाद से, जिसके संपादक हैं राजेंद्र कुमार। फिर है समकालीन जनमत, जो कि 1981 में पटना और फिर इलाहाबाद दोनों जगह से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक हैं रामजी राय। फिर है वर्तमान साहित्य। वर्तमान साहित्य उन्नीस सौ चौरासी में प्रकाशित हुआ था। यह एक मासिक पत्र था जो कि इलाहाबाद से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक हैं विभूति नारायण। फिर है हंस पुनर्प्रकाशन, जो जिस जो कि 1986 में प्रकाशित हुआ था, मासिक पत्र था, दिल्ली से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक राजेंद्र यादव हैं। फिर है वागर्थ। वागर्थ जून उन्नीस सौ पंचानवे में प्रकाशित हुआ मासिक पत्र था, जो कि कलकत्ता से प्रकाशित हुआ, जिसके संपादक हैं प्रभाकर श्रोत्रिय। फिर है साहित्य अमृत, जो कि अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में प्रकाशित एक मासिक पत्र था, जो कि नई दिल्ली से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक थे पंडित विद्यानिवास मिश्र जी। फिर है कथादेश। कथादेश उन्नीस सौ सत्तानवे में प्रकाशित एक मासिक पत्र था, जो कि दिल्ली से प्रकाशित हुआ। इसके संपादक हरि नारायण जी हैं। फिर है तद्भव, जो कि मार्च 1999 में लखनऊ से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक हैं अखिलेश। फिर है कसौटी। कसौटी अप्रैल और जून 1999 में प्रकाशित हुआ त्रैमासिक पत्र था, जो कि पटना से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक हैं नंद किशोर नवल जी। फिर है बहुवचन, जो कि अक्टूबर दिसंबर 1999 में प्रकाशित हुआ। यह एक त्रैमासिक पत्र था और वर्धा से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक थे अशोक वाजपेयी और महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय। यह वर्धा का पत्र है, यह वर्धा का महत्वपूर्ण पत्र है बहुवचन।
कथाक्रम, फिर है कथाक्रम जो कि 2000 में प्रकाशित हुआ, एक त्रैमासिक पत्र था, लखनऊ से प्रकाशित हुआ, जिसके संपादक हैं शैलेंद्र सागर। फिर है परख जो कि 2000 में प्रकाशित हुआ इलाहाबाद से, जिसके संपादक हैं कृष्ण मोहन। फिर है संधान। संधान अप्रैल जून 2001 में प्रकाशित हुआ, यह एक त्रैमासिक पत्र है जो कि इलाहाबाद और दिल्ली से प्रकाशित हुआ, जिसके संपादक हैं लाल बहादुर वर्मा जी। फिर है पुस्तक वार्ता। पुस्तक वार्ता 2001 में प्रकाशित हुआ, द्वैमासिक पत्र है जो कि वर्धा से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक हैं राकेश श्रीमाल, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा का पत्र है यह। फिर है नया ज्ञानोदय। नया ज्ञानोदय 2002 में प्रकाशित हुआ, एक मासिक पत्र है जो कि नई दिल्ली से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक हैं रविंद्र कालिया, भारतीय ज्ञानपीठ नई दिल्ली का पत्र है या नई दिल्ली का महत्वपूर्ण पत्र है। फिर है वाक 2007 में प्रकाशित हुआ, एक त्रैमासिक पत्र है जो कि नई दिल्ली से प्रकाशित हुआ था, जिसके संपादक हैं सुधीश पचौरी। फिर है पाखी जो कि सितंबर 2008 में प्रकाशित हुआ था, एक मासिक पत्रिका थी जो कि नोएडा उत्तर प्रदेश से प्रकाशित हुआ, जिसके संपादक हैं अपूर्व जोशी। फिर है पुस्तक संस्कृति जो कि जनवरी मार्च 2016 में प्रकाशित हुआ, जिसके जो कि एक त्रैमासिक पत्रिका थी, नई दिल्ली से बलदेव भाई शर्मा एनबीटी नई दिल्ली की पत्रिका है यह। दोस्तों आज का सवाल है, पत्रकारिता का प्रारंभ किस देश से हुआ था? किस देश से हुआ था? ऑप्शन आ जापान, बा अमेरिका, सा चीन या फिर ऑप्शन दा भारत। अगर आपको इसका जवाब पता है तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर आप अपना जवाब कमेंट कर दीजिए। अगर यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें। Thank you for watching this video.